अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं iqra आदिल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आज जिस मॉडल का मैं Review लेके आई हूं वो dawlance का लिमिटेड एडिशन है और जिसका मॉडल नंबर है 9101। व्यूअर्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। व्यूअर्स, इसका आप फ्रंट लुक देख सकते हैं, ये क्लाउड वाइट कलर में है और साइड में रेड कलर का जो स्टिकर दिया है ये इनका यूएन नंबर है, जहां हेल्पलाइन पे आप कॉल कर सकते हैं। इस मॉडल में कंप्रेसर की वारंटी 12 इयर्स की दी गई है और साथ ही आपको dawlance का लोगो नज़र आ रहा होगा। इस मॉडल का कलर है क्लाउड वाइट कलर और ये dawlance का स्पेशल एडिशन है जो लिमिटेड टाइम के लिए आता है। एक और ख़ास बात यह है कि ये dawlance की बेडरूम सीरीज़ है जो बेडरूम के लिए ही मैन्युफैक्चर हुआ है। क्योंकि ये बेडरूम सीरीज़ है इसलिए इसका साइज़ छोटा है और इसी वजह से ये सिंगल डोर है। इस मॉडल में 35% तक एनर्जी सेव कर सकते हैं। अब चलते हैं इसके इनसाइड लुक पर कि वो देखने में कैसा है। सबसे पहले तो आप इसकी रबड़ को ही देख लें, ये रिमूवेबल है और इसको निकाल के आराम से इसकी सफाई हो सकती है और दोबारा इसको एज it is लगा सकते हैं। और साथ ही इसके डोर पर आपको इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं कि छुरी और कांटे का इस्तेमाल ना करें, वरना उससे आपकी फ्रिज डैमेज भी हो सकता है और फिर दोबारा रिपेयर नहीं होता है। डोर का आप लुक देखें। सबसे ऊपर आपको एग ट्रे दी हुई है, यानी ये फिक्स है और इसमें जो है अलग से ट्रे नहीं है। इसके अलावा इसमें तीन शेल्फ और हैं जो क्योंकि व्यूअर्स ये हिसाब से बनाया जाता है तो उस हिसाब से इसका साइज़ होता है और आप इसमें आराम से अपनी पानी की बोतलें भी ठंडी कर सकते हैं और जो फौरी ज़रूरत होती है जिसके लिए आपको बाहर जाना पड़ जाए तो वो चीज़ें भी आप इसमें रख सकते हैं। इसको आम फ्रिज की तरह यूज़ नहीं किया जाता क्योंकि ये नॉर्मल फ्रिज की तरह हैवी ड्यूटी नहीं होता है। इसमें आप ये देख सकते हैं, ये स्टिकर भी लगा हुआ है कि छुरी और कांटे का इस्तेमाल ना करें। और इसमें ये आइस बॉक्स दिया गया है जो छोटा सा इसमें फ्रीज़र है जिसमें आप बर्फ़ जमा सकते हैं और आइसक्रीम वगैरह भी रख सकते हैं। अब हम आपको इसको खोल के दिखाते हैं। ये इसका डोर है, इसको हमने खोल दिया है और ये छोटा सा फ्रिज के हिसाब से ही इसमें फ्रीज़र है।
व्यूअर्स, अब हम फ्रिज पोर्शन में चलते हैं और आपको उसका भी लुक दिखाते हैं, उसमें क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं। सबसे पहले आप ये देख सकते हैं, इसमें तीन ग्लास शेल्फ दिए हुए हैं और एक वेजिटेबल बॉक्स है। वेजिटेबल बॉक्स के अंदर आप देख सकते हैं आइस ट्रे दिए, जिसमें आप आराम से आइस जमा सकते हैं। नीचे आप देखें तो इसका ड्रेन सिस्टम है, ये ड्रेन है इसकी। एक शेल्फ ये रहा। आप ये देख सकते हैं इसमें भी इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं कि एटलीस्ट आप लोग जब फ्रिज को इस्तेमाल करें तो चार घंटे इसको चला के छोड़ दें, उसके बाद अपनी चीज़ें वगैरह रखें, खाने पीने के आइटम्स जो हैं। लेकिन जब हम नया फ्रिज ख़रीदते हैं तो चार घंटे तक उसको खाली चला के छोड़ते हैं। ये इसकी लाइट है और साथ ही आपको इसका थर्मोस्टेट नज़र आ रहा होगा, जिससे आप कूलिंग को कम और ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें तकरीबन जो नंबर्स दिए गए हैं, मैक्सिमम आप one two three four five six seven, maximum आप सेवन तक इसको बढ़ा सकते हैं, इसकी इसका जो कूलिंग पॉइंट है, और सिफर से ये स्टार्ट है। ओवरलुक आप देख सकते हैं फ्रिज का। अच्छा व्यूअर्स, अब हम आपको इसका यूज़र मैनुअल भी दिखा दें और वारंटी कार्ड भी दिखा दें जो इसमें मौजूद है। ये आप देख सकते हैं। जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि इसके कंप्रेसर की जो वारंटी है वो बारह साल की है और इसी तरह इसकी जो पार्ट्स की वारंटी है वो एक साल की है। अच्छा व्यूअर्स, अगर इसकी प्राइस की बात की जाए तो वो ऊपर नीचे होती रहती है, इसलिए या तो आप dawlance की वेबसाइट पे जाएं या फिर आप दराज पे भी जा सकते हैं।
जहाँ से आप परचेज़ आराम से कर सकते हैं। ये इसकी बुक है। कैसी लगी मेरी वीडियो? उम्मीद है आपको पसंद आई। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और फिर से बोलूँगी जो मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह।